तो आज है तारिक 23 दिसमबर 2020 आज की तारिक से जितने भी important current affairs बनेंगे उन सभी current affairs को हम लोग detail में discuss करेंगे और गाइज ये series आपके लिए सभी exams के point of view से most important series है तो आपको जरूर देखनी है तो आगे बढ़ेंगे तो साथ ही साथ अगर आप लोगों को इस lecture की PDF चाहिए तो नीचे description box में telegram का link दिया है उस link के ओपर click करके telegram channel open होगा वहाँ पे आप लोग daily basis पे इस lecture की PDF ले पाओगे वहाँ से आप लोग daily download भी कर पाओगे आपने अभी तक इस channel को subscribe नहीं किया है तो ऐसा red color का बटन आ रहा होगा नीचे की side subscribe कर ले और bell icon प्रेस कर ले बैल icon जरूर प्रेस कर ले ना ताकि आपको daily basis पे इन videos की notification मिलती रहे okay now बढ़ेंगे आगे और आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोग को यहाँ पर एक और चीज़ बताना चाहूंगा देखो मैं यहाँ पर mcq की series नहीं चलाता ठीक है mcq की series को नहीं चलाता क्योंकि देखो पूरे youtube पे आप कहीं भी जितनी भी mcq की series है ठीक है बड़े से ब करता हूं कि आपको article थोड़ा detail में मालूम होना चाहिए article आप लोग को मालूम होगा अच्छी तरीके से तो आप लोग mcq easily solve कर पाऊगे ठीक है तो एक काम मैं कल से भी करने वाला हूं कल से एक काम करूँगा कि इस वीडियो में मैं आप लोग के लिए एक question रखा करूँग अगर कल के lecture में discuss करेंगे और आप लोग उसका answer बताना ठीक है और आप लोग तभी answer उसका answer कर पाऊगे जब आप इसको सई से देख पाऊगे ओके now start करते हैं आते हैं सबसे पहले हमारा एक पहला article आता है यहाँ पर एक important personality है जिनकी recently death हुई है तो उन personality का नाम है मोतिलाल व जी इनके death हो गई है 93 age में 93 के complete हो चुके थे तो यह साथ ही साथ यहाँ पर Congress Leader तो थे ही साथ में former Madhya Pradesh Chief Minister भी थे और October के time पर यह Corona positive पाए गए थे ठीक है यहाँ पर हम लोग यह नहीं कह सकते कि COVID की वज़े से इनकी death हुई है लेकिन October में यह Corona positive पाए थे लेकिन बाद में ह इसी बज़ा से इनकी death हो गई है ओके नाओ थोड़ा सापको यहाँ पर detail देखने को मिलेगा देखो अब जो MCQ बनेगा तो आपसे यही पूछा जाएगा recently Indian Congress Leader की एक personality की death हुई है आपको option मिल जाएंगे तो आपको पता है यहाँ पर क्या है मोतिलाल वोरा जी है आपको इनका जन्म हुआ था 1928 में death हो गई 2020 में यह एक Indian politician थे जो की Indian National Congress को belong करते थे साथ ही साथ इन्होंने सर्व किया as a Chief Minister of Madhya Pradesh तीक है Madhya Pradesh के Chief Minister थे यह कब से कब तक 1985 से लेके 1988 तक फिर उसके बाद 1989 में भी यह Chief Minister बन गए थे Now उसके बाद 1988 की बात हम करें तो जो वोरा जी है यह member बन चुके थे राजय सभा के साथे साथ इन्होंने assume किया था Office of Union Minister of Health और Civil Aviation भी उसके साथ एक और चीज़ एक Cabinet Minister भी बन चुके थे हमारे भारत सरकार में उसके बाद आप लोग को एक और पॉइंट देखने को मिलेगा कि यहाँ पर इन्होंने Governor of Uttar Pradesh के लिए भी सर्व किया था यानि UP के Governor बन गए थे यह और कब से कब तक थे 1993 से लेके 1996 तक तो यह इनके बारे में थोड़ी बहुत detailing थी जो कि आप लोग को मालूम होना किसी भी exam के अंदर पूछा जा सकता है इसके बारे में तो हमने इस article को complete तरीके से discuss करा है यहाँ पर आते हैं एक important article है और यह हमारा है second article ठीके अब यहाँ पर exactly क्या बात हो रही है लेपर्ड की report आईए यानि कि लेपर्ड की population के उपर यहाँ पर चेक करा गया है तो हम 2014 के comparison में 2018 में क्या हुआ लेपर्ड की population increase होई है लेपर्ड की population भढ़ गई है ठीक है तो 2014 में कितनी थी 2018 में कितनी हुई है हम लोग इसको total discuss करेंगे कहाँ पर सबसे ज़्यादा population है उसको भी discuss करेंगे ओके अब यहाँ पर आपको मैं बताऊं तो जो हमारी union minister है एन्वोर्म ने देखा कि जो लेपर्ड population है वो भढ़ गई है 60% से 60% increment देखने को मिला ओके तो जो यह मध्या प्रदेश है यह एक highest number of leopard बन चुका है इंडिया के अंदर में भारत में सबसे ज़्यादा population लेपर्ड की वो है मध्या प्रदेश में आपको note down करना इसको ठीक है यह भी camera trapping method से यानि कि camera के तुरू दे को cameras लगा दिये जाते हैं सब जगा पर उसके तुरू यहाँ पर trap करा गया है camera के तुरू यहाँ पर पता लगाया गया है कि जो leopard की population है वो increase हुई है अब अगर हम बात करें 2018 के अंदर तो यह population हो चुकी है 12,852 लेपर्ड हो चुके हैं ठीक ह as compared to the previous estimate यानि कि 2014 में कितने leopard थे वो थे 7,910, 7,910 थे तो आप देख सकते हो 7,910 से 12,852 लेपर्ड हो चुके हैं ठीक है तो यहाँ पर एक huge increment देखने को मिला है इन 4 सालों में कितने परसेंट सक 60% से बात करें तो इन 12,852 में से सबसे ज़ाद लेपर्ड कहां पर हैं वो है अदर उसके बाद करनाटका में हैं धेर सारे और थर्ड नंबर पर आता है महराष्ट्रा ठीक है तो फिर उसके बाद हम लोग आगे बढ़ेंगे रिपोर्ट में थोड़ा बहुत यह बताया उसके बाद यहाँ पर आप लोगों को देखने को बलेगा इंडियन सब कॉंटि है वो बहुत तेजी से डिक्रीज होता चार जा रहा है या फिर कभी-कबर ऐसा हो जाता है जो लेपर्ड का कॉंफ्लिक्ट देखने को मिल जाता है यानि कि आपस में जो इनसान और जानवर भिढ़ जाता है कभी-कबर ऐसी सिच्वेशन बन जाती है ठीक है तो इनसान को य इनसान सबसे जाते हैं आपर मार देता है जानवर को अगर हम यहाँ पर बात करें तो यह सारी चीजे हैं जिसकी वज़ा से जो लेपर्ड की पॉपुलेशन है वो खत्रे में है ठीक है जैसे मैं अभी आपको बताया है हैबिटेट लॉस हो रहा है नैच्रल प्रे डिप्ली का टाग जब मिल जाएगा यानि की जो यह लेपर्ड की प्रजाती है वो बहुत जा jullie Ciao मैं है इसको बचाना पड़ेगा ठीक है बहुत खत्रे मैं इसको बचाना पड़ेगा और यह टाग कौन देगा आप लोग ए macht आप लफो मालू होना चीए यह जो वलनेरेबल का यानि कि खत्रे में है प्रजाती रेड लिस्ट में डाल देता है तो वो सब कौन करती है वो एक बॉड़ी है हमारी IUCN अब इसका नाम क्या है International Union for Conservation of Nature इसका नाम है अगर हम बात करें region wise में हमने state wise में तो देख लिया कहाँ पर सबसे ज्यादा leopard की population है वो है मदिर प्रदेश में उसका बात करनाट का उसका बात महराश्ट्रा नाओ यहाँ पर अगर हम बात करें region wise में तो जो highest number है leopard के कितने 8071 ये मिलते हैं हम लोग को Central India म में देखने को मिले हैं Eastern Guards में देखने को मिले हैं लेकिन अगर हम North East Hills की बात करें तो वहाँ पर सरफ और सरफ 141 लेपर देखने को मिले हैं ठीक है ज्यादा तर कहाँ पर कौन से region में है Central India और Eastern Guards में आगे बढ़ेंगे उसके बात यह आप वही चीज़ बताई गई है इनक को आप easily skip कर सकते हो आगे बढ़ेंगे हम लोग next article हमारा third article है इसमें एक आप लोग को मालूम है United Kingdom के अंदर लेंडन में एक नया virus एक new strain of COVID-19 के देखने को मिले हैं coronavirus का एक नया strain एक नया mutation देखने को मिले हैं अब उसका नाम क्या है उसका नाम दे दिया है B.1.1.7 अब इस वाइरस के चलते UK में ये फैल गया बहुत तेजी से spread हो रहा है 70% तेजी से यहाँ पर फैलता जा रहा है तो उसकी वज़ा से इंडिया ने तो भाई अपनी flight जो है cancel कर दी इंडिया ने सारी flights जो है जो कि UK जा रही थी आ रही थी UK से आ रही थी उन सब को cancel कर दी हैं कब तक 31 December तक क्योंकि ये जो SARS-CoV-2 का नया variant है कौन सा B1.1.7 ये बहुत जादे खतरनाक बताया जा रहा है और जो कि spread हो रहा है बहुत तेजी से ओके नाव थोड़ा सा detail देखेंगे ये पिछले हफते की बात है ये नया SARS-CoV-2 का variant हम लोग को देखने को मिला है खास कर जब से जा पर ये VUI बोला जा रहा है variant under investigation यहाँ पर इसके ओपर investigation चली रही है लगातार लेकिन अगर हम बात करें तो इसके अंदर 17 mutation देखने को मिला है यहाँ पर बताया नहीं किया है मैं आपको बताता हूँ 17 mutation देखने को मिला है अब यहाँ पर mutation क्या होता है देखो mutation का मतलब होता ह gene के अंदर changes होना ठीक है यानि कि एक virus मानलोगी coronavirus है जो कि पहले का था लेकिन उसके अंदर जैसे ही genes उसकी जो भी genes है उसके अंदर changes होते रहेंगे तो वो अपना रूप बदलता रहेगा तो इसी तरीके से जो हमारा COVID-19 था उसके अंदर genes changes होते रहे होते रहें लगातार त अपने form, shape, सब कुछ बदलता रहे तो उसी तरीके से यहाँ पर भी एक mutation देखने को मिला है इस virus के अंदर कौन सा B1.1.7 और ये B1.1.7 के अंदर 17 mutation देखने को मिले हैं अब 17 changes देखने को मिले हैं एक ही हफते के अंदर कुछ ही हफतों के अंदर तो अब समझ सकते हो कितना dangerous ये हो सकता है और साथी साथ यहाँ पर इसके analysis यहाँ पर क्या suggest कर रहे हैं कि जो transmible है ये भी काफी तेजी से है यानि कि जो ये virus है ये तेजी से एक person से दूसरे person के अंदर transmit हो रहा है ओके ना उसके बाद next article पर आएंगे यहाँ पर बात हो रही है Southwest Monsoon 2020 की 2020 में जो हमारा Southwest Monsoon है उसकी जो बारिश है वो कितनी record करी गई है basically आपको सरफ वो सरफ इतना ही जानना है यहाँ पर Indian Metrological Department जिसको हम लोग IMD बोलते हैं जो की हमारा सब का सब जो weather होता है उसको forecast करता है ठीके weather को forecast करता है weather का एक estimation लगाता है कि किस तरीके का weather रहने वाला है कल के दिन पर अगल सरफ आपको इतना पढ़ना है और यह बहुत ही गजब की बात लिखी गई है यह जो season अब की बार 2020 का जून से लेके सितंबर तक का महिना है वहाँ पे बारिश जो भी आप लोग को देखने को मिली है वो 2020 के अंदर वो 109% है अपने long period average के अगर हम देखें अपने LPA के हिसा से 109% तक है जिसको बोला जा रहा है यह third largest rainfall हुआ है third highest rainfall यानि कि इतनी जादा बारिश पहले हुई थी 1994 में पर उसके बाद हुई थी 2019 में now अब हुई है 2020 में ठीक है 1994 के बाद इतना लंबा gap 2019 में इतनी तगडी इतनी भारी भर कम बारिश हुई है 2019 के बाद 2020 में बहुत भा है कि जो south west monsoon है 2020 का वो काफी हमारा heavy रहा है rainfall भी काफी heavily देखने को मिली है अगर हम बात करें केरेला में इन सब जगा पर काफी ज़त देखने को मिली काफी सारे हम लोग को cyclones देखने को मिले सीवर cyclones देखने को मिले देखो वही बात यहां पर बताई गई है cyclonic storm देखने को है high level committee बनाई जा रही है ताकि हम लोग respect पे कर सके 125th birth anniversary of सुभाष चंदर बोस जी की देखो 125 वी anniversary बनाई जा रही है सुभाष चंदर बोस की उस अफसर पर हम लोग एक high level की committee बना रहे है ठीक है ताकि हम उनको एक respect दे सके तो यह जो सरकार है इसने decide किया है कि यह committee बनाई ठीक है किस पर 125 वी anniversary पर किनके सुभाष नेता जी सुभाष चंदर बोस जी की anniversary के उपर नौ यह जो high level committee है यह decide करेगी activities के उपर एक साल तक यह committee रहने वाली है और यह start कपसे होगी तेहिस से January 2021 से इस committee को start करा जाएगा यह जो high level committee है इसको head कौन करने वाला है इसको head करेंग जो members है इसके अंदर वो कौन कौन से होने वाला है members बहुत सारे experts होंगे historians होंगे authors होंगे family members of नेता जी सुभाष चंदर बोस होंगे नेता जी सुभाष चंदर बोस के जो family members है particularly वो सब भी इसके अंदर include होंगे as well as काफी सारे eminent persons होंगे जो की आजाद हिंद फौज से जु infection fell रहा है कहां पर केरिला के अंदर है और इस infection का नाम है shiglossus ठीक है बहुत जादा news के अंदर में था ये shiglossus तो जो हमारे health officials है कोजी कोडा district केरिला के इन्होंने यहां पर बताया कि ये जो shiglossus है इसके बारे में साथी साथ आपको ये भी जानने के हरानी होगी काफी सारे बच्चों को ये infection हुआ ये काफी जादे आप कह सकतो खतरनाक भी है क्या है ये basically मैं आप लोग को आगे बताऊंगा तो ये जो infection है nearly two dozen suspected cases were detected यानि कि दो दर्जन यानि कि 24 से ऊपर cases देखने को मिल चुके हैं इस shiglossus के now यहां पे shiglossus या फिर आप कह सकते हैं इस shig chiglausus या chigella infection जो है contagious intestinal infection है contagious contagious यानि की contagiousmost का मतलब होता है person to person यहां पर यहां पर यूप्र फैल सकता है ौके तो यहां पर यह जो intestinal हे हमारा intestine है sexuality के यहां पर infection basically देखने को मिल सकता है इस तरीके का यहां पर यह infection है अगर हम बात करें तो एक type का जो यह bacteria है is one of the prime pathogen responsible for causing diarrhea तो यह जो shigolosis है यह टाइप का बैक्टीरिया है जो की responsible है डाइडिया के लिए इससे क्या होता है, main symptom है जो इसका वो है डाइडिया, अगर यह shigolosis है किसी को तो main सबसे पहले क्या देखा जाएगा उसके अंदर कि उसे diarrhea है okay, especially in children in African and South Asian regions के अंदर यहाँ पर काफी सारा देखने को मिलता है यह, Africa और South Asian region में यह shigolosis देखने को मिलता है, जो बैक्टीरिया है जब यह body के अंदर enter हो जाता है तो यह attack करता है epithelial lining of the colon resulting in inflammation of the cells जो आपके cells होते हैं, उनके अंदर सूजन आजाती है, और उसके तुरू जो cells हैं, वो आपके damage होने चालू हो जाते हैं, इस infection की वज़ा से, अगर हम बात करें इस infection के कुछ common symptoms है यहाँ पर आप लोग को दिखेंगे, को मिलेंगे सबसे पहले जो diarrhea है, diarrhea में को मिलता है, fever, nausea vomiting, यह सारी चीज़े देखने को मिल जाती है अगर यह आपको sheglosis है तो जो infection है यह, इसे हम लोग is known to spread person to person, हम इसे जानते है, person to person यह फैलता है इसी वज़ा से हम इसे contagious भी बोलते है अब इसका prevention क्या है यहाँ पर इसका solution क्या है medicine क्या है, तो सबसे बड़ी बात, देखो, होता क्या है यहाँ पर, जैसी, जैसी unhygien unhygien create करता है इस sheglosis को और यह बहुत ज़ादे ज़रूरी है it's important to wash hands with soap यानि कि अगर आप लोग अपने आफस पास hygiene maintain करके रखोगे soap use करोगे then उसके बाद यह काफी सारी problem solve हो सकती है especially यहाँ पर बोला गया है जब आप children के diaper से deal करो यानि कि children के diaper आपने उसे पहना आया है या उतारा है उसका तो आप उसके अपना हाथ जो है soap से धोलो है ना, या फिर कोई आप खाना वगरा prepare कर रहे हो तो उससे पहले आप अपना हाथ दोलो तो इसका एक यह main prevention है उके, ना उसके बाद next article पर आएंगे यहाँ पर बात हो रही है Legion of Merit Award की तो US के President Donald Trump ने present किया है एक prestigious Legion of Merit Award Prime Minister Narendra Modi को एक award दिया गया है Donald Trump के दोरा तो यह एक highest आप कैसकते हो award है तो जो Modi ji को यहाँ पर चूज करा गया और यह जो award है यह किने दिया जाता है सरफ और सरफ Head of State Head of State और Government को यहाँ पर दिया जाता है तो जो Modi ji को चूज करा गया क्यों? क्योंकि Donald Trump के दोरा बताया गया इंडिया के साथ हमारे Strategic Partnership जो है वो बहुत ही पहतरीन तरीके से भड़ती भी नजर आई है Strategic Partnership बहुत अच्छी तरीके से निभाई गई है US और इंडिया के बीच में यही एक reason है जिसकी वज़ा से यह Legion of Merit Award दिया जा रहा है हमारे Prime Minister Narendra Modi ji को जो कि इंडिया के लिए भी Scott Morrison को भी दिया है उसके बाद Japan के Prime Minister Shinzo Abebe को भी दिया गया है अब आप लोग देखोगे कि इन सब के name आ रहे हैं इसमें कौन कौन आ चुका है इंडिया आ चुका है ऑस्टेलिया आ चुका है जैपैन आ चुका है अगर हम बात करें तो US ने अवार्ड दिया है अगर आप लोगो मालूम होगा ये चारो कंट्री मिलकर क्या बनाती है ये चारो कंट्री मिलकर बनाती है Quad Group ठीक है तो ये इसी वज़ासे यहाँ पे Quad Group भी न्यूस के अंदर है अब ये जो अवार्ड है देखो हुआ क्या है कि सारे ही प्राइम मिनिस्टर अपनी अपनी कंट्री में है इंडिया के प्राइम मिनिस्टर अपनी कंट्री के अंदर में तो अवार्ड किसने रिसीव कर ले अवार्ड जो रिसीव कर रहे है आज के लिए बस इतना ही मिलेंगे आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में आज के लिए बाबाई हेवा नाइस टे